जय श्री राधे दोस्तों, terracegarden की 86 अपडेट में आप सबका स्वागत है। चलिए फटाफट से पौधों को पानी देते हैं। मैं आज फिर से कानू का बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए गई थी, तो पीछे से मेरे पौधों का कुछ इस तरह से हाल हो चुका है। हर एक पौधा बहुत बुरे तरीके से बेहोश हो गया है पानी ना मिलने की वजह से। तो मैंने टब का गर्म पानी नहीं दिया, हमारी टंकी में ठंडा पानी होता है, इसलिए पाइप की सहायता से पानी को निकाल लिया बाल्टियों में और कुछ इस तरह से हर एक पौधे में दे दिया। उसके बाद मैंने अच्छे से झाड़ू लगाया, क्योंकि झाड़ू लगाए हुए काफ़ी दिन भी हो चुके हैं और काफ़ी ज़्यादा गंदगी हो जाती है, क्योंकि हम घास सूखने के लिए डालते हैं। और माता ने कल झाड़ू लगाया था, तो माता श्री ने ये सारी मटकियाँ एक साइड कर दी थी, मेरा पूरा ही लुक चेंज कर दिया था। तो मैंने आज इनको थोड़ा सेटअप किया, फिर पौधों की कटिंग की और इस वाले में ना मतलब गुलाब जो निकल रहा है उसमें ना सुंडी लग गई थी, तो मैंने उसे निकाला बाहर। और उसके बाद मैंने आज गेंदे की भी कटिंग कर दी। और ये वाला देखो चूड़ी वाला बहुत सुंदर लग रहा है ना। तो जल्दी से बता दो आज की अपडेट कैसी लगी।